अस्सलाम वालेकुम, hope you are doing well, you are doing a great job. अभी तक पीछे हमने सीखा कि किस तरह से हमें discipline रहना है, discipline है क्या और किस तरह से हम इसको अचीव कर सकते हैं, ठीक है, और ये क्या रोल प्ले करता है हमारी लाइफ्स में। पहले हमने ये सारी चीज़ें सीख ली, अब हमने सीखना है, पिछले लेक्चर में हमने सीखा था कि हैबिट किस तरह से डेवलप की जा सकती है और डिसिप्लिनड रहने के लिए हमें क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ सकते हैं, ठीक है। सो, जब जो चीज़ें हमने बनाई थी, फॉर एग्ज़ाम्पल हमने बोला था गोल्स बनाने हैं, शॉर्ट टर्म्स गोल्स बनाने हैं, स्मार्ट गोल्स बनाने हैं एंड सो ऑन। आज हम सीखेंगे कि हमने चीज़ों को किस तरह मेंटेन रखना है। सो, मेंटेनेंस के लिए अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़रूरी होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे एक कंपनी है, कंपनी ने अपना एक बजट सेट किया हुआ है, अपनी मैनेजमेंट एक सेट की हुई है, उसका स्टाफ है। वो इतनी बड़ी कंपनी किस तरह से चलेगी? ऑफ कोर्स उसका फाइनेंस, उसके अकाउंट्स, जब तक वो अकाउंट्स ठीक नहीं होंगे, जब तक उसकी इंस्पेक्शन उस कंपनी में काम करने वाले, हर काम करने वाले बंदे की और क्या काम हो रहा है, किस तरह से हो रहा है, उसकी इंस्पेक्शन नहीं होगी, तब तक वो कंपनी किस तरह से अच्छा रन कर पाएगी और किस तरह से वो प्रॉफिट गेन कर पाएगी और उसका नाम हो पाएगा, ठीक है। So accountability is much more important. हमने रूल्स तो सेट कर लिए हैं चीज़ों के लिए, पर हमें उस पर परसिस्टेंट कैसे रहना है, हमें उन्हें मेंटेन कैसे रखना है, हमने उन पर इम्प्लीमेंटेशन किस तरह से करनी है, ये भी तो हमें देखना है। या सेट करने से काम हो जाएगा? बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। हम एक दिन काम करेंगे, हम एक दिन अपनी हैबिट बनाने की कोशिश करेंगे, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन। अगर हम एक दिन चूके तो हम, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने आ, कहा कि मैं जिम जाऊंगा, ठीक है, आपने प्रायोरिटी लिस्ट सेट की। हम सब अपनी प्रायोरिटीज़ लिस्ट सेट करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारी लाइफ के एम्स होते हैं और टीनेजर्स या ट्वेंटीज़ की जो एज में होते हैं उनको, उनके लिए ज़्यादा मसला होता है अपना वेट या अपने लुक्स, ठीक है, एक आपका लुक जो है बेहतरीन आना चाहिए। तो जब हम उसको अकाउंट करते हैं तो हमें होता है कि हम जिम जाएं, या तो वेस्ट वेट लूज़ करें या मसल्स मास गेन करें, ताकि हमारे लुक्स बड़े बेहतरीन से आएँ, डैशिंग लगें। तो आपने वो ले लिया, मेंबरशिप ले लिया, अपना जिम सूट ख़रीद लिया, अपने जॉगर्स ख़रीद लिए, बड़े मोटिवेटेड हैं अंदर से, और एक महीना जिम गए बड़े पैशन के साथ। एक महीने बाद पता नहीं क्या हुआ कि एकदम से सब बिल्कुल हवा हो गया, ठीक है। और एक दिन कहा अच्छा भाई आज नहीं मैं जा रहा हूँ, आज मैं थका हूँ, कल जाऊँगा, कल नहीं जा रहा हूँ, अच्छा परसों जाऊँगा, परसों नहीं तो फिर तरसों। हालांकि मेंबरशिप पड़ी है, सब काम आ, उसी तरह जारी है, माइट बी ट्रेनर आपको फ़ोन भी करे कि आप आ नहीं रहे, क्यों नहीं आ रहे।
जब तक हम खुद अपने अकाउंटेबल नहीं होंगे ना, हम खुद consistency नहीं लाएंगे, हम खुद अपने आप को एनालिसिस नहीं करेंगे, हम खुद अपना क्रिटिक नहीं करेंगे। दूसरा तो क्रिटिक करते ही हैं, हमें खुद को भी एनालाइज करते रहना चाहिए और हमें पता होना चाहिए कि हमें किस वक्त क्या करना है एक सक्सेसफुल लाइफ जीने के लिए। ठीक है, to be disciplined you have to maintain a specific system. ठीक है, सिस्टम ऑफ लाइफ, वो सिस्टम जिस पे आप अपनी रूटीन सेट करें और उस पर चलते चले जाएं परसिस्टेंटली, और उसके लिए आपको अकाउंटेबल भी होना है। आपने ये काम क्यों नहीं किया इस दिन, वजह क्या थी? जो अगर आपकी अपनी कोई स्पेसिफिक वजह थी तो आप उसे एलिमिनेट करें। अपनी इंट्रिंसिक कोई था कि प्रोक्रास्ट करने को दिल कर रहा था इसलिए नहीं किया। हाँ, बैरूनी है तो वो ठीक है, वो थोड़ी बहुत फ्लेक्सिबिलिटी हो जाती है, लेकिन अपने लिए ख़ुद अकाउंटेबल होना सीखें। जब तक आप ख़ुद अपने लिए अकाउंटेबल नहीं होंगे ना, तब तक कुछ नहीं हो सकता। वो कुरान पाक में भी है कि इस कौम की हालत तब तक अल्लाह नहीं बदलता जब तक वो कौम अपनी हालत ख़ुद नहीं बदलती। ठीक है, so set the law of accountability. अपने लिए अकाउंटेबल होना सीखें। अगर आप ही अपना एनालिसिस नहीं करेंगे तो कोई भी दुनिया की कोई ताकत आपको सीधे रास्ते पे नहीं लेके आ सकती। ठीक है, train yourself as a master. अपने आप को किस तरह से अपने master के लेवल तक लेके जाना है। इस तरह नहीं कि I am a slave या um, मुझे तो अभी कुछ आता ही नहीं है, मैं कुछ कर ही नहीं सकता, मुझे अभी तो बहुत सीखने में बहुत वक्त लगेगा। नहीं, you can do everything. अगर आपने will power अपनी स्ट्रॉन्ग कर ली है तो आप पहाड़ भी सर कर जाएंगे। ठीक है, so train yourself as a master. Employee बनने के लिए काम ना करें, काम ना सीखें, बल्कि एज अ होल्डर, ठीक है, मैनेजर और आप बॉस बनने के लिए काम सीखें। जब आप इसके लिए मंजिल तय करना शुरू कर देते हैं ना, तो आपका खुद ब खुद चीज़ें बड़ी बेहतरीन चलने लग जाती हैं। आपके थॉट्स उसके मुताबिक हो जाते हैं, आपकी हर चीज़ उसी एक थीम के मुताबिक हो जाती है कि you have to train yourself as a master, master level का काम करें। ठीक है, एम्प्लॉय ही नहीं बने रहें, तभी जाके आप एक अच्छे जो है सक्सेसफुल इंसान बन सकते हैं। कोई भी सक्सेसफुल इंसान आप ले लें, वो कभी भी स्लेव नहीं होगा, या वो अपनी ख्वाहिशात का या दूसरों का ग़ुलाम नहीं होगा। वो एक फंडामेंटल लॉज को जानते हुए उन पे काम कर रहा होगा और वो तरक्की की मंजिलें तय करते करते बहुत आगे चला जाएगा कि लोग उससे उसकी सक्सेस का राज पूछेंगे, इवन that लोग उसे master समझेंगे। ठीक है, उसके लिए सबसे पहले क्या करना चाहिए? अपने कंफर्ट जोन से बाहर आएँ। जब तक आप अपने कंफर्ट जोन को नहीं छोड़ेंगे ना, तब तक कोई भी चेंज अकर हो ही नहीं सकता। जो ही आप अपने कंफर्ट जोन को छोड़ के थोड़ा सा बाहर निकलेंगे think out of the box आपने सुना होगा। So you have to just think out of the box एक बॉक्स में रहते हुए काम करने से कुछ भी नहीं होगा। जब तक आप बाहर नहीं आएंगे, आपको नहीं पता चलेगा कि किस तरह से काम करना है। सो एम्ब्रेस द अनकम्फर्टेबल. वो चीज़ें जो आपको लगता है कि मैं नहीं कर सकता, ये पता नहीं ये कैसे होगा। अपने आप में विल पावर अपनी स्ट्रॉन्ग करके, अपने अपने आप को पूरे तरीके से तैयार करके मैदान में उतरें, आप मैदान ज़रूर जीत लेंगे। ठीक है? कंफर्टेबिलिटी ज़रूर आएगी, क्योंकि हमें आदत होती है ना, हम एडिक्टर्स होते हैं, डोपामिन एडिक्टर्स, मैंने पहले बात की थी। तो जब हम उसे छोड़ते हैं, हमें तकलीफ़ तो होती है, लेकिन वो काम हमारे बाद में फ्यूचर के लिए बहुत बेहतरीन हो जाता है। ठीक है? अपनी करेज को बूस्ट अप करते रहें। आप वो किस तरह से बूस्ट अप कर सकते हैं? अपने वो कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस के ज़रिए, जो मैंने पहले भी बताया था, एक पेज लें, उस पर लिखें कि आपने जो जो काम किया उसके बेनिफिट्स लिखें, जो आपका दिल कर रहा है वो काम किया, उसके बेनिफिट्स क्या थे और उसके नुकसानात क्या थे। ऑफ कोर्स हम उसी चीज़ का साथ देते हैं जिसके बेनिफिट्स ज़्यादा हों, जिसके बेनिफिट्स ज़्यादा हों उसे अपने साथ ले लें और जिसके नुकसान कम है उसे अपनी डिस्ट्रैक्शन समझ के एलिमिनेट कर दें। इस तरह से अपनी करेज को मेंटेन रखें, अपनी डिसीजन मेकिंग को जो है पावरफुल करें। First you have to make decision, then decision will make you. First of all आप डिसीजन करें कि आपने ये काम करना है और उसके लिए कोशिश करना शुरू कर दें। ठीक है, दिन रात काम करें, लगन के विल पावर के साथ काम करें। ठीक है, और फिर उसके बाद वो डिसीजन जो है ना, जो आपने वो डिसीजन लिया था और उसके लिए काम कर रहे थे, वो डिसीजन आपको बना देगा। ठीक है, एक सक्सेसफुल आदमी। जब तक आप उस डिसीजन पे चलते रहेंगे तब तक आप बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी ज़िंदगी को गुजारते रहेंगे, इवन अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। हाँ, ये थोड़ा मुश्किल है, लेकिन ये नामुमकिन नहीं है। हमें अपनी एडिक्शन छोड़ने में बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत दफ़ा होता है कि हम रिलैप्स कर जाते हैं, हम कोलैप्स करते हैं, तो नहीं हम नहीं कर सकते, और वो वापस उसी चीज़ पे चले जाते हैं। लेकिन जब अपनी करेज बनाए रखते हैं ना, अपना रिवॉर्ड, अपना इंसेंटिव सामने रखते हुए कि हाँ जी हमने ये काम करना है, अपना उस गोल को सेट करके सामने रखें और उसको दिन रात सोचें, आपकी करेज कभी भी कम नहीं होगी। So these are the ways जिस तरह से आप discipline को मेंटेन रख सकते हैं, किस तरह से आप परसिस्टेंट रह सकते हैं।